हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Laravel के अंदर Mutators के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Laravel में Mutators होते क्या हैं, उसके बाद कंट्रोलर, फंक्शन एंड route बनाएंगे ताकि Mutators के एग्जांपल को इंप्लीमेंट करके देख पाएं। कंट्रोलर फाइल बनाने की जरूरत नहीं है, ना ही मॉडल बनाने की जरूरत है, बिकॉज ये दोनों चीजें हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर बना ली थी जब हम लोग एक्सेसर के बारे में पढ़ रहे थे, तो उन्हीं को यूज कर लेंगे। उसके बाद में दो एग्जाम्पल देखेंगे Mutators के, लास्ट में कुछ Interview Question भी डिस्कस करने वाले हैं। ये Laravel 11 की प्लेलिस्ट है जो हमारी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है Laravel की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज में। पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप वहां से देख सकते हो। ठीक है जी, पहले क्वेश्चन पे चलते हैं कि Mutators होते क्या हैं। देखो, Laravel के अंदर Mutators ऐसे फंक्शंस होते हैं जो डेटाबेस में डाटा को स्टोर करने से पहले उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लो आपके पास एक स्टूडेंट्स नाम से टेबल है, इसके अंदर जब भी आप लोग डाटा को इंसर्ट कर, करते हो ना, तो आप चाहते हो कि डाटा में कुछ मॉडिफिकेशन हो जाए, जैसे कि ईमेल आईडी में कुछ चेंज हो जाए, या तो पहले डब्ल्यू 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 या फिर कुछ भी लग जाए मान लो, या फिर नेम का फर्स्ट लेटर कैपिटल हो जाए, या फिर मिस्टर मिसेस ऐसा कुछ लग जाए। आफ्टर दैट जो फोन नंबर है इसके अंदर कंट्री कोड या फिर कुछ भी आपको चेंजेस करने हैं, ये सारे के सारे चेंजेस आप लोग Mutators की हेल्प से कर सकते हो। एक क्वेश्चन आप यहाँ पे पूछ सकते हो कि लास्ट पार्ट के अंदर एक्सेसर भी तो पढ़े देना हम लोगों ने, तो एक्सेसर का क्या काम होता है? एक्सेसर क्या करते हैं, जब आप लोग डाटा को गेट करते हो ना, तो उस टाइम क्या करते हैं, आपके डेटाबेस में से जो भी कॉलम्स होते हैं, जो भी डाटा होता है, उसके अंदर थोड़ा बहुत चेंज कर देते हैं, ठीक है, बट वो डेटाबेस के ऊपर कोई इंपैक्ट डालते नहीं है। बट Mutators क्या करते हैं, जब आप डाटा को स्टोर करते हो तो उसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन कर देते हैं। मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, अभी तीन एंट्रीज हैं, मान लो मैं फोर्थ फिफ्थ सिक्स ऐसी कुछ एंट्रीज और करता हूँ, तब आपको दिखाऊंगा कि जो फर्स्ट लेटर है या फिर ये जो फोन नंबर वगैरह, इसके अंदर कैसे मॉडिफिकेशन होगा और कैसे वो डेटाबेस के अंदर स्टोर होगा। ऑलराइट, सो ठीक है, अब क्या करते हैं, कंट्रोलर फंक्शन और route बनाते हैं। सो, मैं कंट्रोलर पे जाता हूँ जो हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर बनाया था, एंड देन इसके अंदर एक यहाँ पे फंक्शन बनाता हूँ। इस फंक्शन का नाम मैं यहाँ पे रख लेता हूँ सेव। आप कुछ और नाम रखना चाहो तो वो भी रख सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, यहाँ पे मैं फॉर्म बना के नहीं दिखाऊंगा, फॉर्म से डाटा गेट नहीं करूंगा, डायरेक्टली यहाँ पे स्टैटिक डाटा डाल दूंगा, बिकॉज फॉर्म से डाटा गेट करूंगा तो उसमें टाइम ज्यादा लगेगा और फॉर्म का कुछ रोल है भी नहीं। पॉइंट ये है कि डेटाबेस में डाटा स्टोर करने से पहले कैसे चेंज होता है Mutators की हेल्प से, ठीक है। देन अब मैं क्या करता हूँ, हम लोगों ने सेव फंक्शन बना लिया, यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूँ स्टूडेंट करके, और बेटर पता है क्या है, इस यहाँ पे ना एक बार के लिए पहले route बना लेते हैं और यहाँ पे कर देता हूँ सेव, ऐसे मैंने फंक्शन का नाम दे दिया। आफ्टर दैट मैं वेब डॉट पी एच पी के अंदर जाऊंगा और यहाँ पे एक और route बना लेता हूँ गेट टाइप का ही, ठीक है। मैंने गेट टाइप का route बना लिया, यहाँ पे सेव इसका नाम दे दिया और इसके अंदर भी जो हम लोगों ने फंक्शन का नाम रखा है वो भी सेव ही है, आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। अब इस route को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं, ये प्रॉपरली यहाँ पे रन हो रहा है। एंड जैसे मैं यहाँ पे डालता हूँ सेव, तो आप देखोगे सेव वाली चीज़ हमें यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा छोटा ही रखता हूँ, अदरवाइज यहाँ पे थोड़ी चीज़ें प्रॉपर दिखती नहीं है। ओके, सो नेक्स्ट चीज़ क्या है, अब यहाँ पे हम लोगों को डाटा को स्टोर करवाना है स्टूडेंट वाली टेबल के अंदर। पहले मैं नॉर्मल डाटा इंसर्ट करके दिखाऊंगा, बाद में Mutators के साथ करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे डॉलर स्टूडेंट नाम से एक वेरिएबल ले लेता हूँ, एंड देन यहाँ पे करूँगा न्यू स्टूडेंट, एक इंस्टेंस बना लिया हम लोगों ने। देन यहाँ पे स्टूडेंट का जो नेम होगा मैं वो रखता हूँ, लेट से मैंने यहाँ पे रख दिया ब्रूस, ठीक है। यहाँ पे ब्रूस नाम से मेरे पास कोई डेटा नहीं है ना, राइट, तीन ही है, पीटर, सिड और अनिल, तो ब्रूस नाम से मैंने रख दिया। देन उसके बाद में मैं यहाँ पे फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी भी ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ phone number and phone number मैं सिंपली कर लेता हूँ double one double one double one, और ईमेल आईडी में कर देता हूँ यहाँ पे Bruce at the rate test dot com, ठीक है। और मैं अब यहाँ पे चेक करूँगा कि इफ़ अगर डॉलर स्टूडेंट, ये फिर से मैंने हैश लगा दिया, ये लगाता हूँ, अगर ये इसके अंदर एक सेव फंक्शन होता है, सेव फंक्शन कॉल करूँगा, अगर सेव फंक्शन प्रॉपरली रन करा तो यहाँ पे एको आ जाए न्यू स्टूडेंट एडेड, या फिर जो भी आपको यहाँ पे आ, इसके अंदर मैसेज दिखाना है वो दिखा सकते हो। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो न्यू स्टूडेंट एडेड, और यहाँ पे आता हूँ ना तो आपको यहाँ पे क्या दिखा कि न्यू स्टूडेंट ऐड दिख गया ब्रूस के नाम से। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ ताकि हम लोगों को बार बार यहाँ पे डाटा चेंज करना ना पड़े, ठीक है। बट पॉइंट क्या है, जब भी डाटा ऐड हुआ था ना तो इसके अंदर स्मॉल बी था, ये सारी चीजें थी। मैं चाहता हूँ ब्रूस का बी कैपिटल हो जाए, तो बोलोगे आप यहीं पे कर दो ना बी कैपिटल, क्या दिक्कत है। देखो अभी हमने स्टैटिक डाटा लिया हुआ है, इस चीज को समझो। जब हम लोग फॉर्म से डाटा स्टोर करेंगे तो हमारे पास ऐसे स्टैटिक डाटा नहीं होगा, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, स्टूडेंट वाले इस मॉडल के अंदर आएंगे, यहाँ पे एक न्यू फंक्शन बनाते हैं। इस फंक्शन का मैं सिंपली यहाँ पे नाम रखता हूँ सेट नेम एट्रीब्यूट। एट्रीब्यूट्स कर सकते हैं बिकॉज एक के अंदर हम लोग मल्टीपल एट्रीब्यूट भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आ, नहीं एट्रीब्यूट ही आता है, नॉट एट्रीब्यूट्स, इसके अंदर एक ही आता है, ठीक है। देन इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे से इसकी वैल्यू निकालते हैं डॉलर वेल इस तरीके से, और यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना होता है डॉलर दिस, और इसके बाद में एट्रीब्यूट्स, एंड एट्रीब्यूट्स के अंदर हमारा एक एट्रीब्यूट होगा यहाँ पे नेम, जिसको मैं यहाँ पे चेंज करूंगा बिकॉज ये नेम के लिए हम लोगों ने रखा है। और यहाँ मैं अभी के लिए डाल देता हूँ एप्पल। मैं एप्पल क्यों डाल रहा हूँ, मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं जो भी यहाँ पे लिखूंगा वही इसके अंदर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। देन अब मैं इसको स्टोर करता हूँ फिर से। जैसे मैंने इसको स्टोर करा एक डाटा स्टोर हो गया, बट अगर आप यहाँ पे अब रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे आ गया एप्पल, ब्रूस नहीं आया। क्यों? जो भी हम लोगों ने यहाँ पे लिखा उसने ओवरराइट कर दिया। तो मैं सिंपली यहाँ पे क्या करूंगा, मैं चाहता हूं कि ब्रूस का बी कैपिटल हो जाए, जो भी यूजर का नाम हो वो कैपिटल हो जाए। तो सिंपली मैं यहाँ पे लिखूंगा यूसी फर्स्ट, यानी कि जो फर्स्ट लेटर है उसको कर दो कैपिटल, और यहाँ पे लगा दूंगा डॉलर वेल। इसको रिफ्रेश करूंगा, यहाँ पे आता हूँ, इसको मैं स्टोर करवा देता हूँ। जैसे मैंने इसको स्टोर करवाया, अब ये कैपिटल लेटर के अंदर स्टोर हो गया होगा। यहाँ पे आप हाँ यहाँ पे आप देख सकते हो जो बी है वो कैपिटल लेटर के अंदर आ गया, ठीक है। अब अगर यहाँ पे कोई और नाम होता, जैसे कि ब्रूस की जगह पे मैं कर देता हूँ यहाँ पे टोनी, स्मॉल टी लिखा है, बट जैसे मैं इसको रिफ्रेश करूंगा ये एक न्यू स्टूडेंट ऐड होगा, जैसे कोड को रन करूंगा तो ये भी कैपिटल भी हो जाएगा। बट अब मैं चाहता हूँ कि इसके साथ साथ ना फोन नंबर के अंदर भी कुछ चेंज हो जाए, जैसे कि मैं पहले तो इसका यहाँ पे नाम कर देता हूँ फोन, और देन हम लोग यहाँ पे फ़ोन लिख देंगे इस तरीके से, और यहाँ पे लिखेंगे कि जो वैल्यू है डॉलर वेल, ठीक है, इससे पहले क्या आ जाए डॉट, इससे पहले आ, हाँ इससे पहले आ जाए प्लस नाइन वन, ठीक है, इस तरीके से plus nine one not equal to plus करेंगे, राइट, और यहाँ पे भी एक माइनस वाला साइन आता है हमेशा, ठीक है। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ और अब आप देखोगे जैसे मैं इसको चेक करूंगा तो यहाँ पे टोनी का टी कैपिटल है और यहाँ पे प्लस नाइन वन भी ऐड हो गया। यहाँ से हमारा कौन सा नंबर था, बस यहीं पे था। अगर मैं इसको डबल वन डबल वन करता हूँ और टोनी की जगह पे सैम करता हूँ तो देखोगे आप लोग इसके अंदर भी सैम भी कैपिटल है और वहाँ पे प्लस नाइन वन भी लग के आ गया। रिफ्रेश करा एंड देन इसको टेबल को रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे देख सकते हो सैम और ये ईमेल आईडी मैंने चेंज करी नहीं थी, हम लोग चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। सो, आपको आई होप यहाँ पे समझ में आया होगा म्यूटेटर का कॉन्सेप्ट। इसमें कुछ डाउट कुछ कंफ्यूजन है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। कमेंट सेक्शन में के अंदर बताओ आपको वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी करना। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thanks guys.